देखिए, कुछ कागज महत्वपूर्ण है, लेकिन मुझे लगता है जैसे कबीर ने कहा कि तू कहता है कागज लेखी, मैं कहता हूं आंखें देखी। मैं कबीर के ही पंथ का आदमी हूं, मैं आंखों से जो देखता हूं उस पर ज्यादा भरोसा करता हूं। कागज तो कोई भी कहीं भी कैसे भी बना सकता है। एक प्राधिकरण के सचिव जैन साहब हमको बताए अपना अनुभव, बोले भाई साहब हमारे यहाँ एक बार तहसीलदार आया हमारे इलाके का, तो बोले साढ़े पांच लाख रुपया घड़ी पहने था। क्या? तो मैंने पूछा भाई कहां से लाए तुम? तो बोला शादी मिली थी। क्या बताइए, मतलब लूट का कोई सिस्टम है? और जो आप भी बता रहे हो चौरानवे में जिसके पकड़ में पचास लाख मांगे गए हो वो कितना मालदार रहा होगा भाई। किसी रिक्शे वाले के बच्चे को पकड़, अव्वल तो पकड़ नहीं होती, और पकड़ हो भी जाए तो हजार भी मांगना मुश्किल। ये समझना होगा। आज तक इस बात को लेकर कोई अभियान नहीं चला किसी भी सरकार में जो चलना चाहिए था कि राजस्व के अभिलेखों से जुड़ा जो सरकारी महकमा है हर राज्य में, उनकी आय और संपत्ति की जांच तो लगातार होती रहनी चाहिए। जैन साहब, सबसे महंगी चीज जमीन, सबसे कीमती चीज जमीन। ठीक बात कही कि मुन्ना खान ने शायद कि जमीन इलास्टिक तो है नहीं कि बढ़ जाएगी, जनसंख्या बढ़ ही रही है। जमीन पर चीलें मंडराती रहेंगी, क्या चाहे एक मरे चाहे सौ, जमीन के सामने आदमी की जान की कीमत न थी न है न रहेगी। ठीक। फिर राजस्व विभाग के कर्मचारियों को अगर हम सख्ती के साथ स्कैनिंग में ढाल पाएं तो कम से कम कागजों से जो भ्रष्टाचार होता है, जो बाद में मुकदमों को लंबा खींचने में सहूलियत पैदा करता है। मेरी बात को गंभीरता सुनिएगा। क्या वो पटवार लेखपाल है जो आपके लिए ऐसा कागज घुमा देगा, कहेगा जाओ इसमें मुकदमा हो जाएगा, जाओ हमने उतनी व्यवस्था कर दी है। क्या? और जो अगर अधिकारी ये कहें, गंगा में खड़े होके भी कहें जैन साहब, और तुलसी का पत्ता गंगा जल भी हाथ में ले ले, तब भी मैं नहीं मानता, सब झूठ बोल रहे, जान लीजिए। एक आध कहीं गलती सच्चा हुआ अलग बात। कोई भला आदमी अपने यहां एक दस ईंट और एक बोरी बालू गिरवा लो बाहर, घंटे भर के अंदर सरकारी विभाग के सारे लोग आपसे संपर्क कर लेंगे, क्या भाई कौन है, क्या है, क्या बना रहे हो, आओ साइड में।
जो कहा जाता है कि भाई नहीं पता लगा होगा, विवाद रहा होगा, नहीं जान, वो मैं बता रहा हूं। एक मूंगफली बेचने का ठेला कहीं लग जाए जैन साहब, उत्तर प्रदेश हो चाहे भारत का कोई राज्य हो, प्रशांत जी, वो बिना रंगदारी टैक्स दिए सिस्टम को, क्या उसमें सरकारी सिस्टम भी शामिल है, मूंगफली नहीं बेच सकता। ये मेरा अपना तजुर्बा है। क्या इसका मतलब सिस्टम तो हमारे यहां अमेरिकी सिस्टम से भी ज्यादा शार्प है जैन साहब? नहीं, हमारे यहां जिनका जो प्रशांत जी बता रहे हैं कि ढीले ढाले तोंद फैलाते घूम रहे हैं लोग, अधिकारी हैं, कर्मचारी, मतलब शकल सूरत में भी लग रहे हैं बिल्कुल कितने ढीले हैं, लेकिन ये बुद्धि में तो अमेरिका अमेरिकन अधिकारियों से भी ज्यादा चतुर है। कहीं से भी लक्ष्मी योग सिद्ध हो सकता हो, वो स्थान इनके नजर से ओझल हो सकता है क्या? नहीं, नहीं, नहीं। यही तो काबिलियत है इनकी। सब जगह समस्या है। मैंने एक बार एक 20 साल 25 साल पहले की बात, सुषमा जी संचार मंत्री थी उस समय की बात, मैंने गाजियाबाद में मकान बनवाया, एक छह लोगों ने मिलकर प्लाट लिया, उसमें छह फ्लैट बने। अब वो सस्ते के चक्कर में ऐसी जगह ले लिया जहां आबादी ज्यादा नहीं थी जैन साहब ना। मैं टेलीफोन विभाग के जीएम से मिला जाके, उसको परिचय दिया, उसने पूछा नीचे वालों से, उनने कहा ये TNF and technically not feasible है, बोला वो नोमेंस लैंड है, वहां कहां लग पाएगा टेलीफोन, समझिएगा। अगले दिन में मुझे सुषमा जी मिल गई, संयोग से मैंने उनको कहा सुना तो पता लगा कि 24 घंटे में टेलीफोन लग गया। अब क्या करें? महत्वपूर्ण इस, इस विसंगति को दुरुस्त करना है। मैं ऐसी व्यवस्था को खराब मानता हूं, बड़ी बात कह रहा हूं, जिसमें डीजीपी के कहने से रिपोर्ट लिखी जाए, जिसमें मुख्यमंत्री को कहना पड़े भाई इसके मकान पर कब्जा क्यों कर लिया गया, जिसमें प्रधानमंत्री को कहना पड़े कि भाई अस्पताल में इस आदमी को भर्ती क्यों नहीं किया गया, जिसमें रेल मंत्री को कहना पड़े कि इस गरीब को रेलवे में सीट क्यों नहीं मिली। जैन साहब, ये सिस्टम है कोई? ये सिस्टम है कोई? ये ट्वीट के लिए अच्छा है कि डीजीपी ने अंग्रेजी में ट्वीट कर दिया कि मैंने दरोगा को इंस्ट्रक्ट किया। अरे भाई, उन जिन लड़के बच्चों को, दो लड़के लड़के लड़की को गाजियाबाद में जिसका प्रशांत उल्लेख कर रहे थे, साई उपवन में पुलिस वालों ने मोलेस्ट किया बिटिया को, उससे कहा कि हमारे साथ संबंध बनाए तो छोड़ देंगे, हजार रुपया लिए उससे, पेटीएम कराए, उसकी रिपोर्ट नहीं लिखी गई दस दिन।
क्या इन कामों के लिए मुख्यमंत्री को दखल दे, देनी होगी? और फिर हम लोग कहें सिस्टम अच्छा चल रहा, मैं नहीं कह सकता भाई साहब ना। हर में जो सौ लोग बैठे हुए हैं जैन साहब, वो भी तो काजू और पेस्ट्री और जूस वगैरह ले रहे हैं ना दिन भर ऑफिस में, नहीं जनता के पैसा से। वो क्या कर रहे हैं? सत्यनारायण कथा पढ़ रहे हैं। मैं ये नहीं समझ पा रहा, जिस चीज पर हम लोग हल्ला न मचाएं, चाहे वो सोशल मीडिया हो चाहे ट्रेडिशनल मीडिया हो, उस चीज में कोई कार्रवाई क्यों नहीं हो रही? आखिर दस दिन तक वो दोनों बच्चे बेटा बेटी वो परेशान दसियों दरवाजे गए ना जैन साहब, नहीं वो सारे मक्कार धूर्त तो लोग उनको रिफ्यूज कर दिए। बाद में हंगामा मचा तो करा दी एफआईआर, ठीक है, लेकिन क्या हर एफआईआर के लिए इतनी हंगामे की जरूरत है? संविधान में क्या संशोधन होना चाहिए वकील लोग जाने, लेकिन मेरी कसौटी थोड़ी अलग होती है। जिस दिन मुझसे आदमी थाने से फोन आ जाए या थाने में उसको कोई रिपोर्ट लिखानी हो और वो मुझसे ये कहना बंद कर देगा कि भैया किसी को बोल दीजिए जरा थाने जाना है, क्या उस दिन जैन साहब मैं मानूंगा कि अब पुलिसिंग ठीक हो गई? थाने जाने के लिए भी आदमी को सुरक्षा के लिए किसी बड़े आदमी का फोन चाहिए, उसको भरोसा नहीं कि वहां पता नहीं क्या हो जाए। नमाज पढ़ने जाओ रोजे गले पड़ जाए, पता नहीं कौन से कागज में दस्तखत करा लें, कहां लपेट ले। ये भाव नहीं होना चाहिए। कि छोटी शर्मनाक बात है कि पुलिस की वर्दी में पुलिस के कर्मचारी ये उस बच्ची से ये कह रहे हैं कि हमारे साथ आपको संबंध बनाना होगा। फिर इनमें और अपराधी में क्या फर्क है? ये अपराधी से ज्यादा बड़े अपराधी हैं भाई, इन्हें तो कानून का संरक्षण भी हासिल है। पच्चीस ग्राम चरस भी रख देंगे, आदमी को अंदर कर देंगे, नारकोटिक्स एक्ट लगा देंगे। बदमाश कम से कम ये तो नहीं करेगा गोली मारेगा। ये मसला बड़ा है। देवरिया एक स्टार्टिंग पॉइंट हो सकता है, लेकिन मैं तीन बातें बिंदुवार कहूंगा। राजस्व से जुड़े कर्मचारियों को, अधिकारियों को सख्त स्क्रीनिंग में रखा जाए, वैसे ही जैसे हम लोग कस्टम के अधिकारियों को रखते हैं। क्या जैन साहब, कस्टम से नीचे वाली व्यवस्था नहीं चलेगी, बीमारी क्रॉनिक है। कस्टम के अधिकारियों को जितने सख्त स्क्रीनिंग में रखा जाता है, वैसे ही लेखपाल से लेके एसडीएम साहब तक सबको मॉनिटरिंग में रखो कि इनके पास जो पांच लाख की घड़ी आई तुरंत छाप लो कि कहां से आई।
दूसरी बात मैं कहूंगा कि जब भी किसी अधिकारी के पास कोई विवाद पहुंचे, बिना लड्डू की अपेक्षा किए उस पर थोड़ा ध्यान दीजिए, सही है गलत है उसको पढ़िए तो, समझ समझ सुनिए तो। फाइलों का गट्ठर लगा जा रहा है, होश ही नहीं। ठीक कह रहे थे प्रशांत पटेल, है वो मुरारी बापू हो जा रहे, प्रवचन की रील बना रहे, बोले हम मोटिवेशनल स्पीकर भी हैं। अरे भाई आपको इसलिए भर्ती किया था, जिस काम के लिए भर्ती किया वो कर नहीं रहे हो, मोटिवेशनल स्पीकर बने घूम रहे हो। तो फिर ऐसे लोगों को मुख्यमंत्री जी से कहूंगा इनको हटा दो भैया नौकरी से और इनको सबको मोटिवेशनल काम करने दो। हमारी सेल, हमारे टैक्स के पैसे से तनख्वाह मत लो भाई ना, ये सब ड्रामा करना है, इस्तीफा दो, उसके बाद शिवखेड़ा बनो जाके, कौन रोक रहा है आपको? शिवखेड़ा बनो चाहे बापू बनो, आपकी मर्जी। जैन साहब गलत तो नहीं कहा, लेकिन हमारे पैसे से काजू खाए जा रहे हैं और, और रील बना रहे हो ऐसी, ये नहीं चलेगा। इस पर सख्ती होनी चाहिए। जगमोहन यादव का प्रसंग है, मुझे याद है अश्विनी उपाध्याय ने मुझसे चर्चा की थी एक बार इसकी। क्या ये कम शर्मनाक है कि जो व्यक्ति एक समय में उत्तर प्रदेश की पुलिस का नेता लीडर रहा है, डीजीपी रहा है, वो अवैध अवैध कब्जे में संलिप्त है। इससे पता लगता है स्थितियां खराब कितनी हैं। और एक आखिरी बात, ये डायलॉग सबने सुना होगा, जैन साहब ने भी, मुन्ना खान ने भी, अंकित ने भी, धर्मेंद्र यादव ने भी, प्रशांत ने भी। भारत में इस डायलॉग का पोस्टमार्टम होना चाहिए। जैन साहब आपने भी सुना होगा, नेता ये कहता कि हमसे बड़ा कोई गुंडा है क्या? नहीं, ये डायलॉग सुना है ना सब लोगों ने? ये डायलॉग अभद्र, ये डायलॉग हमारी व्यवस्था पर प्रश्न चिन्ह खड़ा करता है। लोगों का अनुभव ये कहता है कि भ्रष्ट अधिकारी, भ्रष्ट कर्मचारी, दबंग और जितने भी ये गड़बड़ सड़बड़ वाले लोग हैं, इन सबका एक वो बनाइए समूह और उसके सिर पर होता है नेता का हाथ। ये धारणा भी खराब है। केवल लेखपाल, पटवारी और दरोगा, थानेदार को हमको ठीक नहीं करना है, हमको नेताओं को भी ठीक करना होगा। मुन्ना खान साहब ये भी जान लीजिए, नेता भी स्कैनिंग में होने चाहिए, उनसे भी पूछा जाना चाहिए आपका कोई रोजगार नहीं, आपके पास खेती नहीं, आपके पास फैक्ट्री नहीं, कारोबार नहीं, दिन भर आप क्लब का कुर्ता पहने घूम रहे हो, पैसा कहां से आ रहा? क्या इसकी जांच नहीं होनी चाहिए जैन साहब? होनी चाहिए ना।
और जो पांच गाड़ियां चल रही हैं उसमें बीस लफंडर चल रहे हैं जिंदाबाद करने वाले, और अब तो बीस की जगह पच्चीस रखने पड़ते, पांच लड़के रखने पड़ते, वो उतरते फोटो मोबाइल से खींचना शुरू कर देते, फिर अपलोड करते। सोशल मीडिया टीम उसको बोला जा रहा है। क्या पैसा लग रहा है कि नहीं भैया यादव जी, पैसा लग रहा है ना? मैं चाहूं तो एक लड़का नहीं रख सकता अपने लिए कि हमारी फोटो खींच के डाल दे, उसको पैसा कहां से दूंगा? जो नेता अपने बायोडेटा में लिख रहा है कि काम समाज सेवा, वो नींबू का क्लब कहां से मेंटेन कर रहा है? चार गाड़ी कहां से आ रही है? काम कुछ नहीं, सुबह आठ ही बजे भैया नहा धो के सफेद कुर्ता सफेद जूता सफेद मोजा पहन के बिल्कुल झमाझम, और चार स्कॉर्पियो लगवाई और बीस गनर बैठे, बोले चल भाई। अगर पैसा लगता है उनको, डीजल मुफ्त में तो मिलता नहीं। जैन साहब, जिस दिन जिम्मेदार लोग ये पूछने का साहस जुटा लेंगे ना कि नेताजी बाकी सब तो ठीक है, जो आप मामला लाए उस पर हम चर्चा करेंगे, लेकिन आपके आर्थिक संसाधनों के स्रोत क्या हैं पहले ये बताओ, उस दिन सिस्टम सुधर जाएगा। क्या क्या किसी कलेक्टर के पास इतनी हिम्मत है? किसी कप्तान में इतनी हिम्मत है? हिम्मत पैदा करनी चाहिए। नेता से पूछिए कि नेताजी बाकी भाषण बाद में देना, पहले ये बताओ ये पैसा कहां से आया। नेता के बंगले पर, फार्म हाउस पर होने वाली पार्टियों में जब अधिकारी जाते हैं जैन साहब, तो कभी नहीं पूछते कि नेताजी ये बनी कहां से है, नहीं इसमें झाड़ फनूस कहां से लगे। और अगर उनको कोई ऐसा दिव्य मंत्र पता लग गया है तो जनता में सार्वजनिक कर दो, पूरी जनता संपन्न हो जाए, जो बिना काम से जलवा हो जाए, पैसा आ जाए। भ्रष्टाचार हमारे इर्द गिर्द है मित्र, उसके लिए हर चीज के लिए कोई बहुत रॉकेट साइंस की जरूरत नहीं। जो जिम्मेदार हैं वो पूछना शुरू कर दें, और बड़े नेताओं को भी छोटे नेताओं से पूछना चाहिए। ये बात मुन्ना खान, प्रशांत पटेल, धर्मेंद्र यादव की पार्टियों के लिए भी कह रहा हूं। बड़े नेताओं को भी पूछना चाहिए, अगर वो बड़ा गिफ्ट लेके आए नेता के यहां कार्यकर्ता, तो उसका कान तुरंत पकड़ लेना चाहिए, खुश नहीं होना चाहिए, उसका कान पकड़ना चाहिए कि इसका पैसा कहां से आया। धर्मेंद्र जी अच्छी बात कही ना, अंदर से आप भी खुश हो। जो गेंदा की माला ले जाता उसको नेता भी धकिया देता है, बोले भगा इसको यार, कहां से आ गया क्या। और जो छोटी डिब्बी निकालता है ना, जिसमें एक बिस्कुट रखा है एक किलो वाला, चुपचाप चाय वाला बिस्कुट नहीं, क्या नेता भी कहता है इनको अंदर बैठाओ, मिलते हैं अभी। क्या नेता को पूछना चाहिए भैया तू ये बिस्कुट कहां से लाया, पार्ले जी तक की तो ठीक थी, ये कहां से पकड़ ले आया? ये राधा कृष्ण, ये सीता राम और ये हनुमान जी और दुर्गा जी, इनकी जो सोने की मूर्तियां आदान प्रदान में जा रही हैं, जैन साहब, लेने वाले और देने वाले से कोई पूछने वाला नहीं कि भैया ये भक्ति से पैदा हुई है, ये कहां से आई है। और एक आखिरी बात कह के बात समाप्त कर दूं, ध्यान में आ गई तो कह दूं, अगर सब लोग चाहते हो कि ईमानदारी आ जाए देश में, जैन साहब, तो एक ताबीज देता हूं। दिवाली आने वाली है, दिवाली पे बटने वाले तोहफों पर नजर रख लीजिए, सवाल करना सीख लीजिए, ईमानदारी शुरू हो जाएगी उसी दिन से ना। महंगा तोहफे लाने वाले से पूछिए कि तू लाया कहां से, इतना सीख लीजिए तो देवरिया नहीं होगा। धन्यवाद।